हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे स्टैंडर्ड 9th maths 1 algebra का चैप्टर 4, जिसका नाम है Ratio and Proportion. हम लोग इसका Practice Set 4.3 कर रहे थे, जिसके लेक्चर 1 में मैंने आपको कॉम्पोनेंडो, डिविडेंडो, इन्वर्टेंडो, ऑल्टरनेंडो ये सारी प्रॉपर्टीज सिखाई और उसके ऊपर हम लोगों ने ये चार क्वेश्चंस दो मेथड से सॉल्व किए। एक के मेथड यूज किया था और एक नॉर्मल मेथड यूज किया था। आज हम करेंगे इसका second and third question. Second question में आप अगर देखेंगे तो देखो ये चीज दी हुई है आपको और पूछा क्या है, a upon b। First question में देखो a upon b दिया हुआ था और ऐसा सब क्वेश्चन था, देखो जो यहाँ पे दिया हुआ है a square b square, ठीक है। तो आपको ये वाला यूज करके ये निकालना है, उल्टा है। पहले आपको ये यूज करके ऐसे वैल्यूज निकालने थे ना, अब ये थोड़ा उल्टा है, कोई फर्क नहीं पड़ता, हम कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो ये सब लगा के ये वैल्यूज निकाल सकते हैं। अच्छा, इसमें हम लोग को के मेथड जो मैंने आपको सिखाया था वो नहीं यूज कर सकते, क्योंकि मैंने बताया था के मेथड तभी यूज कर सकते हो जब ए और बी का रिश्ता दिया हो। यहाँ पे ए और बी का रिश्ता नहीं दिया, ए स्क्वायर बी स्क्वायर ये सब साथ में और प्लस माइनस ऑपरेशंस है। लेकिन ये यूज करके जब आपने ए अपॉन बी निकाल लिया ना, फिर आप ए अपॉन बी यूज करके के मेथड यूज करके ये तीन निकाल सकते हो। लेकिन मैं के मेथड यहाँ पे नहीं बताऊंगा, के मेथड से मैंने ऑलरेडी आपको यहाँ पे तीन क्वेश्चंस एक्सप्लेन कर दिए हैं। हम लोग यहाँ पे नॉर्मल मेथड यूज करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं सेकंड क्वेश्चन। उसके पहले अगर आपको इसके पहले के वीडियोस देखने हैं तो यहाँ पे राइट साइड में ऊपर आई के बाजू में एक लिंक आएगा जिस पे आप क्लिक करेंगे तो आपको अलजेब्रा के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। अगर आपको ज्योमेट्री के वीडियोस देखने हैं तो आपको प्लेलिस्ट सेक्शन में जाना पड़ेगा चैनल के, जहाँ पे आपको ये सारे वीडियोस ज्योमेट्री के मिल जाएंगे। शुरू करते हैं सेकंड क्वेश्चन से। तो यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन में दिया है if 15a square plus 4b square upon 15a square minus 4b square equal to 47/7, अपने को a upon b का वैल्यू निकालना है ये यूज करके। यहाँ पे आप पहली बार देखेंगे तो आपको कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो दिखता है, देखो प्लस साइन माइनस साइन, लेकिन ये तो कोई भी एक फ्रैक्शन दिया है। हम लोग इस पे जो चाहे वो प्रॉपर्टी लगा सकते हैं, invertendo, alternendo, componendo, dividendo, componendo dividendo, क्योंकि ये देखो ना, ये पूरा न्यूमरेटर, ये पूरा डिनोमिनेटर, कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगा के भी हम लोग ये सॉल्व कर सकते हैं। तो चलो इस पे लगाते हैं कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो, देखते हैं क्या मिलता है। क्या बोलता है कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो? अगर something upon something is equal to something upon something, then आप क्या कर सकते हो, numerator plus denominator upon numerator minus denominator equal to, तो ऐसे का ऐसा रहेगा, और राइट साइड में भी numerator plus denominator and numerator minus denominator. तो ये भले कितना भी बड़ा नंबर या टर्म क्यों ना हो, हमको उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जब हम कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाएंगे तो क्या मिलेगा, something plus something समथिंग माइनस समथिंग, यहाँ पे 47 प्लस 7, 47 माइनस 7, ठीक है। तो ये ब्रैकेट थोड़ा छोटा पड़ेगा, इसमें हम क्या लिखेंगे, 15a square plus 4b square, यहाँ पे भी 15a square plus 4b square plus ये आ जाएगा इधर एंड इधर, ऐसे ही होता था ना। देखो ये वाला दो टर्म सेम होता था और ये वाला दो टर्म सेम होता था, तो यहाँ पे लिख देते हैं कैसे आएगा। तो यहाँ पे देखो मैंने क्या किया, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर था तो क्या किया, numerator plus denominator and numerator minus denominator, ठीक है। देख लो डिनोमिनेटर ये था तो दोनों जगह यहाँ पे डिनोमिनेटर वो आया है, न्यूमरेटर ये था तो वो आया। ऐसे मत सोचो कि यहाँ तो ऑलरेडी दिख रहा है कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगा हुआ है, क्यों लगा रहे आप? इसके ऊपर लगा सकते हो, ये सॉल्व करके जो है उसके ऊपर वापस लगा सकते हो, जिंदगी भर जो आया उस पर कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो आगे आगे लगा सकते हो। ऐसा नहीं कि एक बार लगा दिया तो बाद में नहीं लगा सकते, ठीक है। तो ये किया। अब ये ब्रैकेट खोलेंगे तो यहाँ पे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा because plus है, लेकिन ये माइनस जब अंदर जाएगा ना तब थोड़ा ध्यान रखना है। तो ब्रैकेट खोलेंगे और राइट साइड में तो 47 प्लस 7 कितना आ जाएगा, 54, एंड 47 माइनस 7 हो जाएगा 40। यहाँ देख लो ये पूरा सेम कॉपी किया है, सिर्फ ये प्लस को अंदर भेजा तो ये तो प्लस 15a square, ये माइनस है तो माइनस 4b square, क्योंकि प्लस और माइनस तो माइनस होता है। नीचे क्या होगा, ये ब्रैकेट खुल गया, उसके बाद ये माइनस अंदर गया तो ये माइनस 15a square आ जाएगा, ओके। एंड जब ये माइनस यहाँ पे जाएगा, माइनस इंटू माइनस क्या आ जाएगा, प्लस, तो ये हो जाएगा अपना प्लस। ध्यान रखना कि ये प्लस होने वाला है, ओके। अब नेक्स्ट स्टेप देख लो, यहाँ पे ये minus 4b square plus 4b square same same है ना, तो कट हो जाएगा, तो मैं इन दोनों को कट कर दूंगा। और नीचे देखो 15a square minus 15a square, same term अलग अलग साइन, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ओके। ये नीचे कॉम्पोनेंट और डिविडेंडो का प्रॉपर्टी इरेज कर दूं, समझ गया ना कैसे लगाते हैं। फिर क्या आएगा, 15a square plus 15a square 30a square, 4b square plus 4b square, दोनों के पास b square है तो 4 प्लस 4 आ जाएगा 8, ठीक है। ये दोनों के पास a square था तो a square लिखा और 15 प्लस 15 आ गया 30। अब आपको a square upon b square का वैल्यू चाहिए, तो a square upon b square को इधर ही रखो, ठीक है। इधर आपके पास था 54 अपॉन 40। अब क्या होगा, ये 8 को यहाँ से भगाना है तो यहाँ पे नीचे डिवाइड हो रहा है तो वहां जाके ऊपर मल्टीप्लाई होगा ये, एंड ये 30 को यहाँ से भगाना है तो ये 30 ऊपर है मल्टीप्लाई तो वहां जाके नीचे डिवाइड होगा, ऐसे आ जाएगा, ओके। अभी आप इसको कट करो, कट करके आता है देखो यहाँ पे 2 20 जार 2 4 जार, फिर 4 1 जार 4 5 जार 30 और इसमें जाएगा 2 15 जार और ये हो जाएगा 2 27 जार, फिर 3 में जाता है ना 3 5 जार 3 9 जार, क्या मिला 9 1 जार आ जाएगा 9, अपॉन नीचे क्या है 2 5 है, देखो 5 इंटू 5 आ जाएगा 25। जब तक दो ऊपर नीचे वाले दोनों सेम टेबल में जाते हैं तब तक आप कट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ therefore a square upon b square is equal to 9 upon 25। आपको किसका वैल्यू चाहिए? आपको चाहिए a upon b का वैल्यू। तो दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लो, ठीक है, या फिर ये इसको 3 स्क्वायर लिख सकते हो, इसको 5 स्क्वायर लिख सकते हो। तो सबका स्क्वायर अगर हटा दो, सबका हटा सकता हूँ, तो क्या बचेगा a upon B, और यहाँ पे आ जाएगा 3 अपॉन 5। ओके, क्योंकि 9 क्या होता है 3 स्क्वायर होता है ना, 3 3 ज़ार 9, और 25 होता है 5 5 ज़ार 25। या फिर लिख लो considering positive square root on both sides और taking positive square root on both sides, तो आपको वैल्यू मिल जाएगा। ऐसे आ जाएगा ना, इधर स्क्वायर रूट लिया तो स्क्वायर के साथ छतरी कट, तो बचा ए अपॉन बी, और यहाँ पे जब स्क्वायर रूट लिया तो क्या होगा, 9 था 3 स्क्वायर, ये था 5 स्क्वायर, स्क्वायर के साथ ये छतरी कट, बचा 3 अपॉन 5। ओके, तो सबका स्क्वायर रूट ले लिया तो आपको a upon B का वैल्यू आ गया 3 अपॉन 5। यही तो पूछा था, फाइंड करना था a upon B. समझा क्या किया? एक बार पूरा सोल्यूशन देख लेते हैं, देख लो एक बार। देखो ये हमारे कुछ काम का नहीं था, डायरेक्टली कुछ काम का नहीं था, उस पर कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाया तो देखो सिंपल हो गया ना, इतने सारे टर्म से 2 टर्म थे फिर 4 टर्म हुए, लेकिन कट होके एंड में ऊपर भी एक ही टर्म आया, नीचे भी एक ही टर्म आया, और उससे हम लोग को a square upon b square मिला, जिससे हम लोगों ने a upon b find कर लिया। ओके, तो जब भी ऐसा कुछ कॉम्प्लिकेटेड दिखे तो आपको समझना चाहिए कि कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगा के हो सकता है ये सिंपल हो जाए, तो कोशिश तो करके देखनी है। डन। अब हम लोगों को a upon B का वैल्यू आ गया है, ये a upon B का वैल्यू यूज करके हम लोग इसका फर्स्ट क्वेश्चन हो गया ना, इसका second third and fourth solve करेंगे, क्योंकि सेकंड थर्ड एंड फोर्थ इसमें से ही आ रहा है, ठीक है, तो उससे ही हम लोग ने a upon B किया, तो बार बार ये पूरा नहीं करना पड़ेगा a upon B निकालने के लिए, ये a upon B आप यूज कर सकते हो। एक बार पूरा क्वेश्चन देखते हैं, देखो कैसे। तो यहाँ पे मैंने ये वाला यूज करके a upon B 3 upon 5 निकाला है। अब यही वैल्यू यूज करके हम लोग ये बाकी के 3 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। कैसे? फर्स्ट क्वेश्चन में देखो a upon b equal to 7 upon 3 दिया था। अभी समझ लो सेकंड क्वेश्चन में यहाँ पे a upon b 3 upon 5 दिया है, और ये यूज करके आपको ये 3 वैल्यूज निकालनी है, ठीक है। चलो तो इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे सीधा आप लिख सकते हो a upon b equal to 3 upon 5, बाजू में लिखना है नाउ या we know that, लिख सकते हो ऐसा, ठीक है। अब a upon b equal to 3 upon 5 आ गया। आपको a के साथ कौन चाहिए? A के साथ 7 चाहिए, देखो दोनों जगह, और b के साथ 3 चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सेम a upon B लिख देंगे यहाँ पे, और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। ए के साथ क्या चाहिए 7, तो ऊपर 7, और बी के साथ क्या चाहिए 3। याद है 4.3 के फर्स्ट क्वेश्चन में ये किया था, लेकिन जैसे ही आपने ये लेफ्ट साइड में किया राइट साइड में भी आपको करना पड़ेगा। तो अगर 3/5 है यहाँ पे तो उसको भी आपको 7/3 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ओके, ऑप्शन नहीं है तो यहाँ पे रीजन में लिख देने का मल्टीप्लाइंग बोथ साइड्स बाय 7/3। अब यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, लेफ्ट साइड में आपको मिलेगा 7a, 7 into a 7a हो जाएगा और नीचे 3b because 3 into b 3b। यहाँ पे राइट साइड में देखो नीचे 3 और ऊपर 3, नीचे ऊपर सेम टर्म होगा तो कट हो जाता है ना, तो ये 3 और ये 3 कट हो जाएगा, 3 1 जार 3 1 जार 7 1 जार आ जाएगा आपको 7, और नीचे क्या आएगा 1 5 जार आ जाएगा 5। अभी आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए 7a plus 3b, 7a minus 3b। ठीक है, ये प्लस 3b नीचे, टेंशन मत लो, कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ कि ये वाला कैसे लाना है। कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो से क्या होगा, कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो से मुझे 7a plus 3b upon 7a minus 3b मिल जाएगा। तो यहाँ पे अगर मैं लगा देता हूँ कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो तो मुझे मिलेगा 7a plus 3b 7a minus 3b equal to, right side में भी लगाओ 7 प्लस 5 और नीचे आएगा 7 माइनस 5। यहाँ पे रीजन लिख देंगे बाद में, क्या आ जाएगा इसका value, therefore 7a plus 3b upon 7a minus 3b equal to 7 plus 5 क्या होता है 12 एंड 7 माइनस 5 होता है 2। ओके, तो यहाँ पे लिख दिया बाय कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो, because यहाँ पे हमने कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाया। ये 12/2 देखो कट होगा तो क्या मिलेगा आपको, मिलेगा 2 1 जार और 2 के टेबल में 12 कब आता है 2 6 जार, तो 6/1 आ गया। पूछा क्या था आपको, पूछा है 7a minus 3b upon plus वाला। ठीक है, हम लोगों ने क्या निकाला है, हम लोगों ने निकाला है 7a plus 3b upon 7a minus 3b। दिख रहा है ना, अलग है, ये वाला टर्म ऊपर है, ये वाला टर्म नीचे है। अगर इसको उल्टा घुमा देना है, याद है ना उल्टा टेंडो क्या बोलते थे उसको, इन्वर्टेंडो। इन्वर्टेंडो करेंगे तो इसका उल्टा होगा तो इसका भी उल्टा हो जाएगा। तो क्या मिलेगा मुझे, ऐसे आ जाएगा ना, ये वाला टर्म ऊपर भेजा ये नीचे किया तो राइट में भी वही होगा, 1 ऊपर जाएगा 6 नीचे आ जाएगा, और राइट में लिख देंगे बाय इन्वर्टेंडो। यही वैल्यू पूछा था तो ये हो गया अपना फाइनल आंसर। ओके, आया समझ में? देख लो एक बार। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये a upon b equal to 3/5 जो हमने फर्स्ट सम में निकाला था वही हमने सेकंड में यूज कर लिया। कर लो कॉपी नोटबुक में। नेक्स्ट करते हैं।
तो यहाँ पे पूछा है b square minus 2a square and b square plus 2a square. B square के साथ कोई नहीं, मतलब 1 है, दिख रहा है। लेकिन सबसे पहले देखो दोनों जगह स्क्वायर है। आपको a upon b equal to 3/5 already पता है। इसका यही क्वेश्चन का जो फर्स्ट था उसमें हमने निकाला था। स्क्वायर चाहिए ना दोनों जगह, तो हम क्या करेंगे, दोनों साइड को स्क्वायर कर देंगे। दोनों साइड को स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा, ए का स्क्वायर अपॉन बी का स्क्वायर इक्वल टू, ये 3 का स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा, 3 स्क्वायर हो जाएगा, 3 इंटू 3 9, और 5 का स्क्वायर करोगे तो 5 इंटू 5 हो जाएगा 25। ओके, राइट साइड में क्या लिख दोगे reason, squaring both sides. Question को ठीक से ऑब्जर्व करो, इसमें बी स्क्वायर पहले ए स्क्वायर बाद में। जब कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाओगे तो बी स्क्वायर माइनस के पहले आना चाहिए, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, इसमें बी स्क्वायर को ऊपर लेना पड़ेगा, क्योंकि कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो में जो न्यूमरेटर में होता है वही पहले आता है। यहाँ पे देखो पहले कौन है, बी स्क्वायर, तो वो न्यूमरेटर में होना चाहिए ना, तो इसको न्यूमरेटर में ले जाना तो ऐसे नहीं डाल सकते कि चल यार तू न्यूमरेटर में चला जा, पूरा उल्टा करना पड़ेगा। उल्टा मतलब इन्वर्टेंडो, तो इन्वर्टेंडो कराओगे तो क्या मिलेगा, यहाँ पे जो नीचे बी स्क्वायर है वो ऊपर आ जाएगा, जो ऊपर ए स्क्वायर है वो नीचे आ जाएगा, यहाँ पे जो 25 नीचे है वो ऊपर आ जाएगा, जो 9 ऊपर है वो नीचे आ जाएगा। क्या लिखेंगे, बाय इन्वर्टेंडो। ओके, अब देखो यहाँ पे बी स्क्वायर के साथ 1 है और ए स्क्वायर के साथ 2 है, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ये सेम चीज़ वापस लिखेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे जो हमको चाहिए यहाँ पे। तो ये सेम चीज़ यहाँ पे लिख दिया, देखो सेम स्टेप, बी स्क्वायर के साथ 1 चाहिए तो इसको हम लोग ऊपर तो 1 है तो कुछ मल्टीप्लाई नहीं करना पड़ेगा, तो अगर आपको लिखना है तो ऐसे 1 लिख सकते हो, अपॉन नीचे ए स्क्वायर के साथ क्या चाहिए, देखो ए स्क्वायर के साथ 2 है तो हम लोग यहाँ पे नीचे 2 डाल देंगे। जैसे यहाँ पे आपने 1/2 से मल्टीप्लाई किया, राइट वाले को भी करना पड़ेगा, ठीक है। रीजन क्या लिखे देंगे, multiplying both sides by 1/2। Okay, तो मल्टीप्लाइंग बोथ साइड बाय 1/2 हो गया। यहाँ पे क्या मिलेगा, 1 इंटू बी स्क्वायर अपना हो जाएगा बी स्क्वायर अपॉन नीचे 2 इंटू ए स्क्वायर मिलेगा 2a square is equal to, यहाँ पे 1 इंटू 25 हो जाएगा 25 अपॉन नीचे आ जाएगा 2 9 are 18। अब आपको चाहिए b square minus 2a square, b square plus 2a square. उल्टा है देखो, ऊपर माइनस है नीचे प्लस है, तो हीरो बन के ऐसे मत करना अप्लाइंग डिविडेंडो कंपोनेंडो उल्टा लिख के, अप्लाई तो कंपोनेंडो डिविडेंडो ही करना है। फिर ये लाने के लिए हम लोग क्या कर देंगे, उसको उल्टा कर देंगे। तो पहले इस पर हम लोग कंपोनेंडो डिविडेंडो लगाते हैं। तो यहाँ पे क्या मिलेगा हम लोगों को, numerator plus denominator upon numerator minus denominator. Right side में भी numerator plus denominator upon numerator minus denominator. क्या लगाया हमने, कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो। अब इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, ये तो सेम है, इधर 25 प्लस 18 क्या हो जाएगा, 25 प्लस 18 हो जाएगा 43 एंड 25 माइनस 18 कितना हो जाएगा 7। ओके, ये जो है वो सेम टू सेम आएगा।
क्वेश्चन देखो अच्छे से, क्वेश्चन में ऊपर माइनस है नीचे प्लस है, हमारा उल्टा है, ऊपर प्लस है नीचे माइनस है, सेम नहीं होता, अलग अलग है। तो अगर मुझे ऐसा बनाना है इसको तो ये उल्टा करना पड़ेगा, तो इधर उल्टा किया तो इधर भी उल्टा हो जाएगा। इन्वर्टेंडो लगाएंगे ना तो ये आ जाएगा इन्वर्टेंडो करके। सेम चीज़ें देखो, ये नीचे चला गया और ये जो नीचे था वो ऊपर आ गया, तो यहाँ पे 7 नीचे से ऊपर, 43 ऊपर से नीचे। तो यही क्वेश्चन में पूछा था, वो हमने निकाल लिया। देख लो एक बार, यही था ना क्वेश्चन। गलती से यहाँ पे छोड़ दिया फाइनल आंसर तो आपको फुल मार्क्स नहीं मिलेंगे, because ये उसने पूछा ही नहीं है, उसने ये वाला पूछा है जो हमने इन्वर्टेंडो करके निकाला। इन्वर्टेंडो में ऊपर नीचे चेंज हो जाता है। ओके, आया समझ में? इजी है ना काफी। ये अपॉन भी निकल गया ना एक बार, फिर सब कुछ सिंपल हो जाता है। वीडियो पॉज करो, फटाफट से कॉपी करो नोटबुक में। नेक्स्ट करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन दिया है b cube minus 2a cube upon b cube plus 2a cube. हम लोगों ने देखो b square minus 2a square b square plus 2a square किया ना, उसमें यहाँ पे स्क्वायरिंग बोथ साइड्स किया था, ठीक है। फोर्थ वाले में आपको सेम चीज करनी है, सिर्फ क्यूबिंग बोथ साइड्स करना है, फिर सारे स्टेप सेम आएंगे। वीडियो पॉज करो और फोर्थ वाला खुद से ट्राई करो, नहीं आता है तो थर्ड वाला रेफर करो रिवाइंड करके, बट ये खुद से आना चाहिए। ओके, चलो कर दो वीडियो पॉज और ट्राई करो, फिर मैं जो सोल्यूशन दूंगा उससे कंपेयर करना। तो ऐसा आया होगा सोल्यूशन। मैंने तो जो स्क्वायर वाला था ना वही यहाँ पे कॉपी किया, स्क्वायर को इरेज करके सब जगह क्यूब लिखा है, फिर यहाँ पे क्यूब कर दिया। यहाँ पे देखो सबसे पहले क्यूब कर रहे हैं because ए और बी के पास क्यूब है, तो जैसे ही क्यूबिंग बोथ साइड्स करोगे तो ए का ए क्यूब हो गया, बी का बी क्यूब हो गया, 3 का क्यूब करेंगे तो 3 इंटू 3 इंटू 3 कितना होता है, 3 3 ज़ा 9, 9 3 ज़ा 27, तो आ गया 27। 5 का क्यूब किया तो 5 इंटू 5 इंटू 5, 5 5 ज़ा 25, 25 5 ज़ा 125। फिर उल्टा टेंडो इन्वर्टेंडो किया क्योंकि यहाँ पे बी क्यूब पहले ए क्यूब बाद में, इसलिए बी क्यूब न्यूमरेटर में आएगा। बाकी सारे स्टेप्स तो देख के ही समझ जाएगा। आया सेम आंसर? आया तो अभी जाके कमेंट्स में बताओ कि I solve fourth question on my own and I got the correct answer. नहीं आया तो सोल्यूशन आपके सामने है। थर्ड और फोर्थ एग्जैक्ट सेम टाइप के क्वेश्चंस थे, सिर्फ यहाँ पे क्यूब था, थर्ड में स्क्वायर था। डन। चलो नेक्स्ट करते हैं। थर्ड क्वेश्चन में दिया है 3a plus 7b upon 3a minus 7b equal to 4/3, then find the value of the ratio. ये स्क्वायर टाइप का कुछ दिया हुआ है। हमने देखा कि ये स्क्वायर टाइप का जो भी दिया है या क्यूब दिया है वो फाइंड करना बहुत ईजी होता है अगर हमारे पास a upon B का वैल्यू हो। तो इसमें से हम लोग क्या ट्राई करेंगे, पहले a upon B का वैल्यू निकालेंगे। और सेकेंड क्वेश्चन में भी याद है आपको ऐसे ही कुछ दिया था, तो आपने क्या किया, इसके ऊपर कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाया तो आपको a upon B मिल गया था ना। हम लोग यहाँ पे भी सेम चीज करते हैं, पहले इसके ऊपर कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगा के देखते हैं कि क्या आता है। तो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो मतलब क्या होगा, numerator plus denominator upon numerator minus denominator. Right side में भी सेम, न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर और नीचे आ जाएगा न्यूमरेटर माइनस डिनोमिनेटर। अब राइट साइड में देखो 4 प्लस 3 हो जाएगा 7 और 4 माइनस 3 हो जाएगा 1। यहाँ पे रीजन लिखेंगे बाय कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो। फिर यहाँ पे देखो ये ब्रैकेट खोलोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा because बीच में प्लस साइन है, लेकिन ये ब्रैकेट खोलोगे तो ये -3a हो जाएगा और ये हो जाएगा minus into minus plus 7b। यहाँ पे ऊपर के ब्रैकेट्स खोल दिए तो कोई फर्क नहीं पड़ता, बीच में प्लस साइन है, किसी का साइन चेंज नहीं होने वाला। 3 माइनस 7b था, 3 माइनस 7b आ गया। यहाँ पे नीचे ये तो सेम आएगा लेकिन ये -3a and minus minus plus 7b। अब देखो -7b plus 7b plus minus आता है ना, अगर सेम है तो ये दोनों कट हो जाएगा because term same है, साइन अलग आ गया। नीचे देख लो 3a minus 3a, तो ये भी दोनों हो जाएगा कट। क्या बचा ऊपर? ऊपर देखो दोनों के पास a और a है तो आंसर में a आएगा एंड आगे क्या था 3 प्लस 3 which is nothing but 6, और नीचे दोनों के पास b है, देखो यहाँ पे b b and 7 plus 7 आ जाएगा 14 इक्वल टू, यहाँ पे राइट साइड में तो 7/1 ही है। नेक्स्ट क्या आएगा, मुझे a upon B का वैल्यू चाहिए तो a upon B ऐसे ही रखा, 7/1 ऐसे ही रख दिया। ये 6/14 को उधर फेंक देंगे तो उल्टा हो जाएगा ना, 14 नीचे मल्टीप्लाई हो रहा है तो ऊपर जाएगा, तो मुझे मिलेगा मल्टीप्लाइड बाय 14 अपॉन, यहाँ पे 6 ऊपर था, इक्वल टू क्रॉस करेगा तो नीचे आ जाएगा, तो आ गया 6। ओके, अभी देखो दोनों इवन नंबर्स हैं तो 2 में तो कट होगा ही, तो 2 के टेबल में कट करो दोनों को, 2 3 are 6, 2 7 are 14। Okay, अब तो प्राइम नंबर्स है 7 3 दोनों, तो कुछ कट नहीं हो रहा, तो a upon B का वैल्यू क्या आ जाएगा, a upon B का वैल्यू आपको आ गया 7 इंटू 7 77 मत लिखना, 7 इंटू 7 आ जाएगा 49, 1 इंटू 3 आ जाएगा 3। जैसे ही a upon B आ गया अपना तो काम हो गया। अब a upon B में से आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए 3a square minus 7b square upon 3a square plus 7b square. देखो दोनों में स्क्वायर है a और b में, तो सबसे पहले तो इसको स्क्वायर कर देंगे तो क्या मिलेगा आपको, मिलेगा देयरफॉर a को a square बनाया, b को b square बनाया, 49 को 49 स्क्वायर बनाया एंड 3 को 3 स्क्वायर बनाया। अब ये देखो a square upon b square is equal to 49 square, right side में कैलकुलेट कर लेते हैं, 9 9 ज़ार 81, 36 प्लस 8 हो जाएगा 44, फिर 4 9 ज़ार 36, 4 4 ज़ार 16 प्लस 3 19, ऐड करोगे तो आएगा 1, यहाँ पे 10, 13 और 1 14, 1 2, तो आ गया 2401 अपॉन 3 स्क्वायर मतलब 3 इंटू 3 9। उसका रफ वर्क करने की ज़रूरत नहीं है ना। तो ये आ गया a square upon b square. अब ए स्क्वायर और बी स्क्वायर के साथ क्या क्या है, ए स्क्वायर के साथ है 3, देखो दोनों जगह, और बी स्क्वायर के साथ है 7। तो हम लोग ये सेम चीज़ कॉपी करेंगे और नीचे ए स्क्वायर के साथ क्या ले लेंगे, ए स्क्वायर के साथ लेंगे 3 और बी स्क्वायर के साथ लेंगे 7। एक साइड लिया तो दूसरी साइड भी लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो ये सेम कॉपी कर लिया और दोनों को 3/7 3/7 से मल्टीप्लाई किया, क्योंकि मुझे ए स्क्वायर के साथ 3 चाहिए और बी स्क्वायर के साथ 7। जो सवाल पूछा है उसमें देख लो ए स्क्वायर के साथ 3 है और बी स्क्वायर के साथ 7। तो हम लोगों ने multiplying both sides by 3/7 कर लिया। तो क्या मिल जाएगा लेफ्ट हैंड साइड में, लेफ्ट हैंड साइड में आपको मिलेगा 3a square upon 7b square is equal to, यहाँ पे कुछ कट हो रहा है क्या, देखो 7 के टेबल में जाता है क्या, 7 3 ज़ार 21, 30, 7 4 ज़ार 28, 21, 7 3 ज़ार, हाँ जा रहा है 7 के टेबल में। अच्छा 2 4 0 1 7 से तो आया था यार, 7 का ही हम लोगों ने स्क्वायर किया था। देखो यहाँ पे 49, फिर 49 का स्क्वायर था, है ना, देखो 7 इंटू 7 था, तो 7 में तो जा ही रहा है, उसको कट कर देते हैं, 7 1 ज़ार और ये हो जाएगा 7 3 ज़ार 21, तो यहाँ पे 3 बचेगा तो ये हो जाएगा 30, 7 4 ज़ार 28, 2 बचेगा, 7 3 ज़ार 21, और ये 3 और 9 भी जाएगा, 3 1 ज़ार 3 3 ज़ार। फिर ये 343 और 3 जाएगा क्या, नहीं जाएगा, तो बचेगा यहाँ पे 343 अपॉन 3। अब क्या चाहिए, अब आपको चाहिए ऊपर माइनस प्लस, आप प्लस माइनस ला सकते हो ना कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगा के, तो इस पे कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाओ तो क्या मिलेगा, therefore 3a square plus 7b square numerator plus denominator upon numerator minus denominator is equal to, फिर से राइट साइड में numerator plus denominator and numerator minus denominator. क्या लगाया, कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो, किसके ऊपर, इसके ऊपर। क्यों, because इसका वैल्यू पूछा है, ऐसा ही कुछ है जिसका वैल्यू पूछा है हमको। तो ये आ जाएगा, ये लेफ्ट साइड में था वो तो सेम है, यहाँ पे राइट साइड में 343 प्लस 3 हो जाएगा 346, 343 माइनस 3 हो जाएगा 340। दोनों इवन नंबर है देखो, तो हम लोग इसको कट कर सकते हैं। तो 2 में कट करो, ये आ जाएगा 2 1 ज़ार 2, फिर 1 बचेगा 14, 2 7 ज़ार 14, 2 0 ज़ार 0, ये हो जाएगा 2 1 ज़ार 2, 14 आ जाएगा 2 7 ज़ार 14, फिर 2 3 ज़ार 6, ऊपर आ जाएगा 173 और नीचे आया 170, ये 170 है, दिख रहा है ना।
तो 173 अपॉन 170 आया। कट हो रहा है क्या कहीं पे? चेक करो, ये 173 कहीं पे कट नहीं हो रहा कोई भी टेबल में, क्योंकि वो प्राइम नंबर है, तो ये कहीं पे कट नहीं होगा। तो हम लोग को इसका वैल्यू मिल गया, लेकिन ये नहीं पूछा, जो क्वेश्चन पूछा है उसमें माइनस ऊपर है और प्लस नीचे है। ठीक है, देखो यहाँ पे माइनस ऊपर है प्लस नीचे, टर्म सेम है। तो हम लोग इसमें क्या करेंगे, इन्वर्टेंडो लगा देंगे। इन्वर्टेंडो लगा देंगे तो हम लोग को मिल जाएगा ना। यही पेज पे करना थोड़ा डिफिकल्ट है, तो यहाँ पे बॉक्स बना के लास्ट स्टेप यहाँ पे लिख रहा हूँ। ठीक है, वापस नेक्स्ट पेज पे करूँगा तो शायद आपको समझेगा नहीं। तो इसमें यही स्टेप पे देखो मैंने इन्वर्टेंडो लगा दिया, तो जो नीचे था वो ऊपर आ गया, जो ऊपर था वो नीचे आ गया, दोनों साइड। यहाँ पे 173 ऊपर था, यहाँ पे नीचे, यहाँ पे 170 नीचे था वो ऊपर आ गया। यही वैल्यू पूछा था। क्वेश्चन देख लो, 3a² minus 7b² upon 3a² plus 7b² is equal to 170 upon 173। आया समझ में? एकदम सिंपल है। एक बार a upon b मिल गया ना, उसके बाद तो हमने ऐसे कितने सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लिए। ठीक है, चलो कर लो कॉपी नोटबुक में, डन। तो आज लेक्चर 2 में हमने क्या सीखा, हमने ये क्वेश्चन सेकंड किया, उसका first second third and fourth किया एंड क्वेश्चन नंबर 3 किया। अब इसमें सिर्फ क्वेश्चन नंबर 4 बचा हुआ है जो मैं लेक्चर 3 में कराऊंगा। ओके, लेक्चर 1 में हमने ये वाला कर दिया एंड लेक्चर 2 में हमने ये वाला कर दिया सॉल्व। खत्म करते हैं आज का लेक्चर यहीं पे। आपको ये तीनों क्वेश्चंस, हर एक क्वेश्चंस 2-3 बार प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस करोगे ना तो ये दिमाग में जाने वाला है, नहीं तो डायरेक्टली एग्जाम के पहले करने जाओगे तो ऐसा लगेगा अरे क्या चल रहा है, कुछ समझ में नहीं आएगा। और जबकि उतना डिफिकल्ट नहीं है, थोड़े रूल्स हैं, वो रूल समझ गए एक बार तो क्वेश्चन देख के समझ जाएगा कि कैसे सॉल्व करना है। ऊपर से प्रॉब्लम क्या आएगा पता है, एग्जाम में ऐसा लिखा नहीं होगा कि Practice Set 4.3 का क्वेश्चन है, आपको क्वेश्चन देख के समझना है कि उसमें करना क्या है। प्रैक्टिस करोगे तो ही समझ में आएगा। ठीक है, वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, लिंक दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं ताकि उनको भी Practice Set 4.3 अच्छे से समझ में आ जाए। अगर चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो thank you, नहीं किया है सब्सक्राइब तो क्यों वेट कर रहे हो? इतना डिटेल में हर एक प्रैक्टिस सेट का हर एक क्वेश्चन लॉजिकली कोई एक्सप्लेन नहीं करेगा। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही मैं इसका लेक्चर 3 अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन आए और आपको इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.